नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं GO vlogs और मैं हूं आपके साथ भास्करानंद डोभाल। एक सुंदर सी फीमेल हथेली हमारे सामने विवेचना के लिए है। यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, अगर आप लोगों की भी हथेली में इस प्रकार की राहु की रेखा है तो थोड़ा सा आपको सावधान रहना है और विशेषकर स्वास्थ्य के प्रति। ये स्वास्थ्य में गोपनीय बीमारी पैदा करने वाली राहु रेखा होती है और इसका अगर समय पे समाधान किया जाए तो निश्चित रूप से राहु अपना दुष्परिणाम निकाल लेता है और कहीं ना कहीं आपको रास्ता मिल जाता है। जो इलाज आप करवा रहे हैं उसमें फ़ायदा होने बैठ जाता है, जो दवाइयाँ आप खा रहे हैं कहीं ना कहीं बीमारी पकड़ में आ जाती है। अगर आप लापरवाही रखते हैं तो ऐसे में बीमारी पकड़े में नहीं आती है। तो मैं राहु का बहुत सुंदर उपाय दूंगा आपको, निश्चित रूप से उससे आपको रास्ता मिलेगा और इसका फायदा आपको जबरदस्त रूप में जीवन काल में मिलेगा, अच्छा फायदा मिलेगा। अब यहाँ पे देखते हैं कि मैं राहु क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि मेरी नज़र इस रेखा पे सबसे पहली पड़ी है। ध्यान से देखिएगा, जब भी कोई रेखाएं निम्न मंगल से निकलती हैं और कहीं भी जाती हूँ, राहु की लकीर ही कहलाती है और छोटी हो तो इसको नाड़ी की रेखाएं कहते हैं। यहाँ पे आप देख रहे होंगे एक रेखा यहाँ से निकल करके और इस प्रकार से आ रही है। यह ध्यान से देखेंगे, इस प्रकार से आपकी रेखा आ रही है। ये मस्तिष्क रेखा नहीं है। आपकी मस्तिष्क की रेखा देखें तो मस्तिष्क की रेखा इस तरह से है। मस्तिष्क की रेखा भी इसे अच्छा नहीं माना जाता है, लेकिन हम फिलहाल बात कर रहे हैं राहु की लकीर का। जब राहु की लकीर इस प्रकार से हो, सीधा चंद्रमा की तरफ आए, चंद्रमा क्या है, आपके हार्मोनल सिस्टम को प्रभावित करता है। आपका मन का कारक तो है ही, आपके हार्मोनल सिस्टम को भी जो है प्रभावित करता है, आपके पाचन तंत्र को भी जो है प्रभावित करता है। और राहु इसी पे अटैक करता है अगर इस प्रकार की लकीर हो राहु की तो, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखें, राहु को ये नेगेटिव कर रही है और सबसे पहले क्या कर रही है, जीवन की लकीर को काट रही है। तो सबसे पहली मुश्किल क्या आ रही है कि जीवन में कहीं ना कहीं कदम कदम पर मुश्किल आ रही है। किसको लेके? करियर और धन की लकीर को स्पष्ट तरीके से काट रही है। तो रोटी रोजगार को लेके, पैसे रुपए को लेके, आजीविका को लेके, हर जगह आपको कहीं ना कहीं उतार चढ़ाव झेलना पड़ रहा है, ठीक है ना। अब ये जो है यहाँ पे मस्तिष्क की लकीर को भी जो है पूरी तरह से काट रही है। इसका मतलब है क्या है, मन पे भी जबरदस्त प्रभाव दे रही है। कहीं ना कहीं जो है मानसिक रूप से भी बीमार करती हुई दिखाई दे रही है। ये मानसिक तनाव की स्थिति को भी पैदा कर रही है और इस प्रकार से ये क्या है, मारक भाव में बैठी हुई है। जब राहु इस प्रकार से खराब होता है तो ऐसी बीमारियां व्यक्ति को पकड़ लेती हैं जो आप सोच भी नहीं सकते हैं कि बीमारी कहाँ से आई, क्यों आई, इसका समाधान क्या है, ये पता नहीं चलता है। राहु गोपनीय बीमारियां पैदा करता है और वो बीमारियां कहीं ना कहीं व्यक्ति को जो है बहुत कष्ट पहुंचाती हैं, बहुत दुख देती हैं। धन बेमतलब का खर्चा होता है, बीमारी का पता ही नहीं लगता है। तो कभी ये करवाओ, कभी ये करवाओ, व्यक्ति का सारा धन चला जाता है। ऐसी स्थिति में आप लंबे समय तक अपने कार्य क्षेत्र में ध्यान नहीं देते हैं, क्योंकि बिस्तर पे पड़ा होगा बेटा, व्यक्ति तो कैसा देगा, तो कहीं ना कहीं आपका ये करियर के क्षेत्र को तबाह करता है। आर्थिक स्थिति आप स्वयं जानते हैं, जब ऐसी स्थिति आएगी तो आर्थिक स्थिति कहाँ ले जाएगी, ये रसातल की ओर ले जाता है। अब क्या करना है ऐसे में, देखिएगा, मैं राहु का एक प्राकृतिक उपाय आपको दे रहा हूं जो बहुत जो है प्रभावशाली है। आप विधिवत तरीके से वो उपाय करें, निश्चित तौर पे बहुत जल्दी अगर वो उपाय शुरू करेंगे तो बहुत जल्दी आपको रास्ता मिल जाएगा, आप यहाँ से निकल कर आ जाएंगे। जहां आप कई सालों से अगर पड़े भी होंगे तो भी ये देखिएगा छः से आठ महीने के बाद ऐसी स्थिति आपकी आ जाएगी कि कहीं ना कहीं जो है आपकी दिनचर्या रूटीन में आ जाएगी। दवाइयाँ भले ही खा रहे हो, इलाज भले ही चल रहा हो, लेकिन स्थिति बहुत सामान्य आपकी हो जाएगी। ये इस प्रकार का हम उपाय दे रहे हैं और ये राहु प्रभाव तो देगा। अब देखेगा राहु अपना आंशिक प्रभाव कब तक देगा, जिस प्रकार से हथेली में दिखाई दे रहा है, ये दो हज़ार सैंतीस तक या छत्तीस तक, 2036 तक राहु का कहीं ना कहीं प्रभाव रहेगा, लेकिन मारक भाव में नहीं रहेगा। इस चीज के लिए आपने उपाय करना है। सबसे पहले आपकी हथेली में यही दिख रहा था, इसलिए मैंने इस चीज के बारे में बताया। अब अगली चीज वो भी थोड़ा नेगेटिव है, फिर हम पॉजिटिव चीजों पे भी चर्चा करेंगे। अब यहाँ पे देखिएगा आप, ये वाला जो हिस्सा है, रेखाओं का जाल इस पे बन रहा है।
ऐसी स्थिति में ये व्यक्ति के वर्तमान समय को दिखाता है कि कहीं ना कहीं इसका प्रभाव आपके वर्तमान पे जबरदस्त रूप में पड़ रहा है। ये नजर दोष है, नेगेटिव ऊर्जा भी आपके अंदर है और साथ में राहु भी है, तो चीजें गड़बड़ है, लेकिन ठीक किया जा सकता है। जबरदस्त उपाय है, उसको विधिवत तरीके से करिएगा। जहां आपने ये संघर्ष झेला है वहीं आपका इसका दुगना फायदा मिलेगा। अब ये देखिएगा, ये सबसे पहले मन और मस्तिष्क पे प्रभाव डालती है। ऐसी स्थिति में कन्फ्यूजन की स्थिति, उलझन की स्थिति और दुविधा की स्थिति पैदा हो जाती है और जो निर्णय लेने की क्षमता है उस पर जबरदस्त असर पड़ता है। व्यक्ति सही से निर्णय नहीं ले पाता है, अगर लेता भी है तो वो निर्णय गलत हो जाता है और फिर उसका भुगतान व्यक्ति को करना पड़ता है। दूसरी चीज, अगर ये रेखाएं आने बैठ जाए तो आपकी जो आर्थिक सेहत है वो बिगड़नी बैठ जाती है, आर्थिक सेहत सही नहीं रहती है, वो बीमार होने बैठ जाती है। व्यक्ति कहीं न कहीं दरिद्रता की ओर जाना शुरू कर लेता है। तीसरी बात है, इसमें आ-, आपके स्वास्थ्य पे प्रभाव पड़ता है, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, कहीं ना कहीं वो स्वास्थ्य अनबैलेंस हो जाता है। इसका प्रभाव आपके जीवन पर जबरदस्त रूप में पड़ता है। चौथी चीज अगर देखें तो रिश्तों पर इसका प्रभाव पड़ता है। कहीं ना कहीं व्यक्ति रिश्ते नहीं बना पाता है या निभा नहीं पाता है या परिस्थितियां रिश्तों का सुख प्राप्त नहीं करा पाते, धीरे धीरे जो है किनारे होने बैठ जाते हैं। ये स्थिति को ये पैदा करता है। अब ये पांचवी चीज क्या करता है कि आपकी जो डेवलपमेंट है, आपकी जो प्रोग्रेस है, उसमें बाधाएं डालता है, अड़चने डालता है। मानी आप किसी चीज़ की पढ़ाई कर रहे हैं, कोई बहुत बड़ी डिग्री हासिल कर रहे हैं, लेकिन ये रेखाएं आ गई तो कहीं ना कहीं कोई ऐसी परिस्थिति बन जाती है, आप उसको बीच में ही छोड़ना पड़ता है आपको। आपका सारा करा धरा जो है वहीं रह जाता है, आपको रास्ता नहीं मिल पाता है, आपकी सफलता के स्तर को ये घटाती है और जीवन में कहीं ना कहीं संघर्ष की उत्पत्ति कराती है, उतार चढ़ाव की उत्पत्ति कराती है। तो सबसे पहले प्राकृतिक क्रिया, उसके बाद राहु का उपाय आपको जीवन में करना है, निश्चित ही फायदा होगा। ये दो चीजें जीवन में ज्यादा प्रभाव देती हुई दिखाई दे रही है। अब एक और चीज है, इसको भी ध्यान से देखिएगा। ये आपकी हृदय की लकीर है, इस तरह से जा रही है बृहस्पति पे, बहुत सुंदर है, बड़ी श्रेष्ठ है ये, लेकिन मंगल से एक रेखा इसमें जो है समाहित हो रही है, ये भी गलत है। ऐसी स्थिति में जो दाम्पत्य जीवन का पूरा सुख है उसका भोग व्यक्ति नहीं कर पाता है, ये उस चीज को दिखाता है। अब इसमें परिस्थितियाँ अलग-अलग होती हैं। हो सकता है व्यक्ति का समय पे शादी ना हो रही हो, हो सकता है जातक का जो है जीवन साथी है कहीं ना कहीं स्वास्थ्य के मामले में परेशान हो, हो सकता है जातक स्वयं स्वास्थ्य के मामले में बहुत ज़्यादा परेशान हो, आपकी तो राहु की दशा भी है, तो इस प्रकार की चीज़ें दिखाई दे रही हैं। या तालमेल में कमी रहती है, या नौकरी के सिलसिले में व्यक्ति बाहर रहता है, या बहुत ज़्यादा जो है कुल मिला के बात करें तो दाम्पत्य जीवन का जो पूरा सुख है वो सुख व्यक्ति नहीं भोग पाता है। तो तीन चीज़ें आपकी हथेली में ठीक नहीं है, इन चीज़ों को आपको ठीक करना है, दुरुस्त करना है, तो जीवन में निश्चित रूप से सुख की प्राप्ति होगी और जीवन शानदार तरीके से चलेगा। ठीक, अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे ये उंगली सीधी खड़ी है लेकिन हल्की झुकी हुई है इसकी तरफ। धार्मिक भावनाएँ जबरदस्त आपके अंदर रहेंगी, धर्म और अध्यात्म में भी आपकी रुचि बनी रहेगी। ये उंगली भी सीधी खड़ी है लेकिन हल्की झुकी हुई है इसकी तरफ। देखिएगा, बहुत सरलता से, सहजता से किसी भी चीज में सफलता नहीं है। आपको चीज़ों में सफलता पाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत और बहुत ज़्यादा परिश्रम करना पड़ेगा जीवन में, तब जाके आपको जीवन में सफलता मिलेगी। मिलेगी ज़रूर, लेकिन लेट मिलेगी और बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद ही मिलेगी आने वाले समय में। हाँ, ये उंगली इस तरफ झुका हुआ है, ये बात बहुत अच्छी है आपके अंदर। सूर्य की जो नैसर्गिक गुण है जबरदस्त है और सूर्य ने अपना फल भी दिया है आपको। सूर्य ने हमेशा अच्छा फल दिया आपको। प्रतिष्ठा की जगह प्रतिष्ठा दी है, राजयोग की जगह राजयोग दिया है, आर्थिक स्थिति की जगह आर्थिक स्थिति सबल दी है। अब राहु ने सब ले लिया वो बात अलग है, लेकिन इसके कुछ गुण आपके अंदर हमेशा बने रहेंगे। यश पाने की इच्छा हमेशा बनी रहेगी जीवन में, नेम फेम पाने की इच्छा भी बनी रहेगी और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा भी जबरदस्त रूप में बनी रहेगी। ये इस और इशारा कर रहा है, बहुत अच्छा है। यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो बृहस्पति की उंगली से हल्की बड़ी भी है, तो हमारा हस्तरेखा का शास्त्र कहता है कि ऐसे व्यक्ति निश्चित तौर पे यशस्वी होते हैं। आप यशस्वी होंगे, समाज में मान प्रतिष्ठा यश पाने वाले, फेम पाने वाले लोगों में से एक होंगे और निश्चित ही अपने जीवन काल में सफल व्यक्तित्व की धनी होंगी। बहुत सुंदर है। सबसे छोटी उंगली देखें तो ये भी सीधी खड़ी है और इसके पहले पूर्व तक भले ही नहीं पहुँच रही है, लेकिन सीधी खड़ी है। थोड़ा यहाँ तक नाखून बढ़ाएँगे तो जबरदस्त फायदा मिलेगा आपको।
अंगूठे की स्थिति देखें तो एक सुखद जीवन जीने की चाह रखने वाला व्यक्तित्व है और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। दोनों के बीच देखें तो एक शानदार यव का आकार बन रहा है। ये बहुत बढ़िया है। ऐसे लोग क्रूर नहीं होते हैं, निष्ठुर नहीं होते हैं, खड़ूस नहीं होते हैं, बल्कि भावुक होते हैं, एक शानदार व्यक्तित्व लिए होते हैं। इंसानियत इनके अंदर बहुत सुंदर होती है और यही चीज आपके अंदर है। नाजुक हृदय का व्यक्तित्व आपका बना रहेगा, इस बात की ओर ये संकेत कर रहा है। यहाँ पे अगर देखें तो हृदय की रेखा सीधा जाके देवगुरु बृहस्पति से मिल रही है। ये बड़ा श्रेष्ठ है। आप केवल अपने स्वार्थ या परिवार के स्वार्थ के लिए नहीं सोचती हैं, बल्कि सबके लिए सोचने वाले व्यक्तित्व के धनी हैं आप। एक नॉलेजेबल व्यक्तित्व भी है आपका। आप बुद्धिमान भी हैं, तेजस्वी भी हैं और प्रेम के मामले में भी बहुत श्रेष्ठ हैं। आप दिखावे के लिए प्रेम नहीं करती हैं, बल्कि जिसको भी प्रेम करना है, चाहे वो आपका पुत्र हो, चाहे जो है आपका कलीग हो, चाहे आपका भाई हो, चाहे पति हो, चाहे माँ बाप हो, किसी को भी आप दे माने दिखावे के लिए प्रेम नहीं करते हैं, बल्कि जिसको भी प्रेम करते हैं अंतःकरण से प्रेम करती हैं, हृदय से प्रेम करती हैं। और साथ निभाने में देखें तो अंत तक निभाने वाला व्यक्तित्व आपका है। हाँ, स्वाभिमानी जरूर है आप, और स्वाभिमान में कई बार अभिमान का पुट भी आपके अंदर आता ही आता है, लेकिन कोई बहुत बड़ी दिक्कत नहीं है। पूर्णतः विश्वासी है, विश्वास किया जा सकता है, ऐसा व्यक्तित्व है। हाँ, ये योग ये भी बता रहा है, देखिएगा आने वाले समय में राहु की स्थिति से निकलने के बाद देखा जाए तो आप चाहे जीवन में जिस भी प्रकार से हो, चाहे व्यापार करें, चाहे नौकरी करें, चाहे और भी काम करें, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन ही जिएंगे, व्यतीत करेंगे। ये आपकी हथेली स्पष्ट तरीके से बता रही है। बहुत सुंदर है। अब यहाँ पे देखेंगे तो आपकी जो मस्तिष्क रेखा है कहीं ना कहीं जो है इस प्रकार से आ रही है, ये थोड़ा अलग है। जब भी बृहस्पति कहीं ना कहीं जो है थोड़ा भी कमजोर होता है तो चिंतातुर स्वभाव को जन्म देता है। दूसरी की बातों में ज़्यादा नहीं आना है आपने, दूसरों के दिमाग से ज़्यादा निर्णय पे काम नहीं करना है। स्वयं की जो अपनी विचारधारा है उसको ज़्यादा डेवलप करना है, इससे आपका फायदा ज़्यादा हो जाएगा। और थोड़ा मेडिटेशन अगर वक्त लगे तो एक दिव्य ध्यान योग क्रिया दूंगा आपको, वो जरूर करिएगा, जबरदस्त आपको लाभ होगा। वैसे सूर्य क्रिया भी दूंगा, अगर कर सके तो जहां स्वास्थ्य में सुधार होगा आपका जबरदस्त रूप में, वही चीजें बहुत अच्छी निखर के आएंगी। यहाँ पे देखें तो इस प्रकार से लकीर आ रही है, फिर यो जा रही है और यह है जीवन की लकीर। ठीक है, अच्छा है जीवन की लकीर यहाँ पे, मगर बहुत सारी रेखाएँ काट रही हैं, तो अभी जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती हुई ये रेखाएँ दिखाई दे रही हैं। अभी ज़बरदस्त प्रभाव पड़ रहा है, लेकिन आगे ठीक रहेगा, इस बात की ओर ये संकेत कर रही है। मणिबंध की में थोड़ा सा कोई ना कोई चिंता कुछ समय तक बनी रहेगी और संघर्ष भी बना रहेगा, इस और ये जो है इशारा करती हुई दिखाई दे रही है। शुक्र का अगर हम पर्वत देखें तो शुक्र का पर्वत ठीक है। यहाँ पे शुक्र कोई भी जो है कष्ट नहीं दे रहा है, दुख नहीं दे रहा है, आने वाले समय में कहीं ना कहीं अपना फायदा देगा। हाँ, निम्न मंगल आपका जो है दोषयुक्त है, तो ऐसे में थोड़ा चिड़चिड़ा स्वभाव आपका नेचुरल रूप से होने वाला है, या कई बार कन्फ्यूजन की स्थिति, उलझन की स्थिति जन्म लेती हुई दिखाई दे रही है और जो निर्णय लेने की क्षमता है उस पर असर पड़ता हुआ दिख रहा है। थोड़ा सा ब्लड प्रेशर की समस्या रह सकती है, शारीरिक ताकत में कमजोरी आ सकती है या कभी-कभी कंपन की समस्या भी उत्पन्न हो सकती है, तो थोड़ा सा जो है मंगल का ध्यान रखें, उपाय करें। हाँ, ऊपरी मंगल ठीक है, पराक्रम बहुत ज़बरदस्त रहने वाला है और एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। आपका बृहस्पति बहुत सुंदर है, लेकिन थोड़ा ज़्यादा उभर गया है, तो थोड़ा सा जो है कहीं ना कहीं ये अनबैलेंस है, तो इसको बैलेंस करने की स्थिति में लाना है, तभी ये जो आपका क्षेत्र है उसको ये प्रभावित करता है। शनि आपका ठीक है, हथेली के अनुसार कोई गलत फायदा नहीं दे रहा है। सूर्य की अगर बात करें, सूर्य थोड़ा मध्यम है और जब सूर्य थोड़ा भी मध्यम रहता है तो चाहे व्यक्ति का शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे जीवन की वास्तविक खुशहाली हो, चाहे उत्साह हो, चाहे ऊर्जा हो, इस पे विशेष प्रभाव डालता है। तो मैं दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं, उसका पालन करेगा, निश्चित ही आपको लाभ होगा। हाँ, अगर हम देखें आपका बुध बहुत अच्छा है, राहु का प्रभाव अगर खत्म होता है तो निश्चित रूप से बुध के कारण जिस काम में भी हाथ डालेंगे लेट हो सकती है, लेकिन उसमें पूरी सफलता आप अर्जित करेंगे। हर तरह की जो परिस्थितियाँ हैं उनको भली भांति समझेंगे और उसका फायदा उठाएँगे। अपने जीवन काल में आप इस राहु की स्थिति से बाहर आने पे योजना बनाकर चलेंगी और उसका विशेष लाभ भी प्राप्त करेंगे। कार्यों को अधूरे में नहीं छोड़ेंगे, जिस भी कार्य को हाथ में लेंगे उसे पूरा अवश्य करेंगे और शानदार व्यक्तित्व की धनी होंगे। बुध सही रूप में विकसित और सुंदर अवस्था में है। मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में भी माहिरता हासिल होगी। सामने वाले को किस प्रकार से प्रभावित करना है ये गुण आपके अंदर अच्छी तरह से आएँगे और कहीं ना कहीं जो है आ, ये लचीला भी दिखाई पड़ रहा है, सुंदर भी दिखाई पड़ रहा है। ठीक समय की तलाश है और समय का पूरा पूरा उपयोग करने में भी दक्षता हासिल होगी। ज़बरदस्त फायदा है, बहुत अच्छा है आपका ये। हाँ, यहाँ पे मन का कारक जो चंद्रमा है, ये फूल गया है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा ऊपर की ओर दौड़ रहा है और यहाँ पे अनबैलेंस हो गया है। तो कहीं ना कहीं वर्तमान में ज़बरदस्त फायदा दे रहा है। एक तो हार्मोनल सिस्टम को कहीं ना कहीं गड़बड़ा रहा है, दूसरा मन को भी गड़बड़ अवस्था में ला रहा है, मानसिक परेशानी देता हुआ यहाँ पे वर्तमान में दिखाई दे रहा है। आगे भावुकता ज़्यादा आ सकती है या इमोशनली भी परेशान हो सकते हैं, इसका ध्यान रखिएगा। थोड़ा कभी-कभी मन अच्छा नहीं रहेगा, मन व्याकुल हो सकता है, मन भटक सकता है, मन खराब सा रह सकता है और कहीं ना कहीं डाइजेस्टिव सिस्टम भी थोड़ा इसका भी ध्यान रखना होगा और नींद आने में भी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा चंद्रमा के कारण। मैं शानदार उपाय दे रहा हूँ, बहुत सरल उपाय दे रहा हूँ और सबसे मुख्य उपाय है राहु का, क्योंकि ऐसा राहु गोपनीय बीमारियां पैदा करता है, ऐसे राहु की लकीर। तो मैं सबसे पहले राहु का और नेगेटिव ऊर्जा का आपको उपाय दे रहा हूँ, उसके बाद कुछ क्रियाएं दे रहा हूँ। बहुत सरल है, आप कहीं ना कहीं कर सकती हैं और जीवन में ज़बरदस्त लाभ मिलेगा निश्चित रूप से और आपको बहुत अच्छा फायदा भी मिलेगा। करिएगा, बहुत ज़बरदस्त लाभ आपको मिलेगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।